आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो, हमारे पास में क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कहा गया है which statement about growth iscorrect. नीचे हमारे पास में चार ऑप्शन गिवन है, इनमें से देख के हमें ये बताना है कि हमारा कौन सा स्टेटमेंट ठीक है। देखिए क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि ग्रोथ के रिगार्डिंग हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही दिया गया है। तो देखिए सबसे पहले जानते हैं ग्रोथ होती क्या है। ग्रोथ देखिए हमारे अंदर जो भी स्ट्रक्चरल चेंज होगा या फिजिकल चेंज होगा वो हमारा ग्रोथ कहलाएगी। स्ट्रक्चरल चेंज और स्ट्रक्चरल और फिजिकल चेंज हमारा ये क्या क्या कहलाएगा, ग्रोथ कहलाएगी। ग्रोथ को हम अलग-अलग पीरियड में डिवाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारी ग्रोथ कहां से स्टार्ट होती है, इन्फेंसी पीरियड से। इन्फेंसी पीरियड कब से स्टार्ट होता है हमारा, जीरो टू टू इयर्स तक जो होता है वो हमारा इन्फेंसी पीरियड कहलाता है। फिर उसके बाद में हमारा चाइल्डहुड पीरियड आता है। चाइल्डहुड, चाइल्डहुड को भी हम डिवाइड कर सकते हैं टू पार्ट्स में, early childhood and later childhood. Early childhood जो होता है हमारा वो टू टू सिक्स इयर्स होता है और हमारा लेटर चाइल्डहुड जो होता है वो सिक्स टू ट्वेल्व इयर्स तक हम मानते हैं। इसके बाद में हमारी थर्ड कैटेगरी आती है एडोलोसेंस की। एडोलोसेंस जो होता है हमारा वो होता है ट्वेल्व टू नाइनटीन इयर्स तक। अब चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। ऑप्शन फर्स्ट में दे रखा है sharp growth rate is seen at the time of spurts. देखिए यहाँ पे टर्म यूज करा गया है स्पर्ट्स। स्पर्ट्स का मतलब क्या होता है? स्पर्ट्स का मतलब होता है change in short period of time. जो हमारा जो चेंज आया वो शॉर्ट स्पेन ऑफ टाइम के अंदर आया है। तो हमारा जो शार्प ग्रोथ रेट है क्या वो हमारा शॉर्ट, शॉर्ट पीरियड में आया है? बिल्कुल ये सही बात है। देखिए जो हमारा अगर मानते हैं वो हमारा जो सबसे ज्यादा जो चेंज आता है वो आता है हमारा इन्फेंसी पीरियड में, जीरो टू टू इयर्स में जो हमारी ग्रोथ होती है वो इन्फेंसी पीरियड में सबसे ज्यादा होती है। तो हमारा ये ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी में हमारा गिवन है retarded physical development retards social development too. देखिए ये ऑप्शन भी हमारा ठीक है। अगर हमारी फिजिकल डेवलपमेंट बढ़िया नहीं होगा, रिटार्डेड होगा, तो हमारा सोशल डेवलपमेंट भी कहीं ना कहीं प्रभावित होगा। तो हमारा ऑप्शन बी भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी में दे रखा है rate of growth during infancy and pre adolescence is very high. देखिए ऑप्शन सी में हमारा कह रखा है इन्फेंसी और चाइल्डहुड में हमारा जो रेट ऑफ ग्रोथ है वो सबसे ज्यादा होता है, ये भी हमारा बिल्कुल सही है। अगर हम इन तीनों में बात करें तो सबसे ज्यादा जो ग्रोथ होगी हमारी वो इन्फेंसी पीरियड में होगी। ऑप्शंस में दे रखा है हमारा कि एडोलोसेंस से पहले यानी कि इन्फेंसी और चाइल्डहुड पीरियड में हमारा सबसे ज्यादा ग्रोथ हुआ है, तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है हमारा ये भी।
ऑप्शन डी हमारा दे रखा है ऑल ऑफ द अबव। तो हमारे तीनों ऑप्शन ऊपर के जो सही है, तो हमारा यहाँ पे जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन डी सही होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।